दोस्तो नमस्तो एन वर्ड में आपका स्वावत है दोस्तो आज के वीडियो के इस एपिसोड में हम बात करेंगे डिफेंस जगत की इस्पेसली मिलिटरी ट्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट केरियर के बारे में मीडिया रिपोर्ट से इस बात की जनकारी निगल के आ रही है कि इंडियन एर फोर्स को सितंबर के माह में C-295 एरक्राफ्ट जो की एक मिलिटरी ट्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट है वह मिल सकता है दोस्तों आपको बता दें कि यह एरक्राफ्ट इस्पेन की कमपनी ने बनाया है लेकिन भारत की टाटा गृप्स भी इसको बनाने में पूरे तरह से इच्छों गए C-295 एरक्राफ्ट केरियर की डील अक्टूबर 2021 में हुई इस डील के तहत करीब 56 बिमानों का निर्मान होना था इसमें से करीब 16 बिमान इस्पेन में ही बनने थे और उसके बाद बागी करीब 40 बिमान टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड भी बना सकती है यह निर्मान प्रक्रिया स्पेन और भारत के बीच पार्टर्शिप के तहत हो रही है टाटा ग्रूप इसके लिए गुजरात में बनोदरा में फैक्टरी भी लगाने वाला है यह फैक्टरी साल 2026 तक बन कर तयार हो सकती है वहीं दोस्तों आपको बता दें कि साल यानि सिप्तमबर जोर्टेज में भारती वायुशेना को पहला C-295 मिलिटरी एरग्राफ मिल सकता है दोस्तों आपको इस बात की भी जनकारी दे दें कि भारती वायुशेना के पास इस समय नौ इसी तरह के ट्रांस्पोर्ट बिमान है इनमें C-130 जे सुपर हर्कुलेस और विशाल काई C-17 ग्लोवल मास्टर इनमें से तीन ग्लोवल मास्टर सामिल है फिलाल वायुशेना के पाइलेट्स के पहले बैच भी इस एरक्राफ को उड़ाने की ट्रेनी ले सकते हैं उधर पिछले ही साल नौंबर से 40 C-295 बिमानों के लिए मैटल कटिंग का काम टाटा ग्रुप्स ने सुरू कर दिया है वही हैदराबादे फिलाल इनकी मेन कॉंस्टिट्यूट असेम्बली है और वहीं पर इनके पार्ट्स को बनाया जा सकता है दोस्तों आपको बता देगी गुजरात के बडोदरा में प्रतेक C-295 बिमान को अंतिरूप दिया जाएगा जिसमें की इंजन लगाना, इलक्टोनिक सेट करना वही हुई उसके बाद इसे वायुसेना को यहीं से डिलेबरी भी होगी यह C-295 एरक्राफ्ट भारती वायुसेना के बहुत काम आने वाले हैं क्योंकि यहीं बिमान, डिजास्टर मैनेजमेंट और रेस्क्व आपरेशन्स यान अगर किसी भी दूसरे देश में कोई भी केलामीटी ये क्राइसिस आती है उसके लिए भी इन बिमानों को यूज कर सकते हैं यानि भारती वायुसेना की रच्छा की ताकत बढ़ने वाली है इसके बारे में जो भी अपडेट्स आएंगे हम आपको समय सना पर बताते रहेंगे इसी के लिए आपको हमारे चैनल के साथ जुनना बहुत जरूरी है क्रिपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे नमस्कार